Hello everyone, welcome to Study Glows. मेरा नाम है डॉक्टर सरिता। दोस्तों, बात करेंगे यूएसए presidential inauguration की। जोसेफ रॉबिनेट biden यूएसए के छियालीसवें राष्ट्रपति चुन लिए गए हैं। वेडनेसडे को यानी 20 जनवरी को उन्होंने राष्ट्रपति शपथ ली है। ये डेमोक्रेटिक पार्टी से बिलोंग करते हैं। पॉलिटिकल करियर joe biden का काफ़ी ज़्यादा स्ट्रांग रहा है। साथ ही इनके पास एक बहुत लंबा पॉलिटिकल एक्सपीरियंस भी है। यूएसए के प्रेसिडेंशियल इलेक्शन के ऊपर जो लेक्चर अवेलेबल है दोस्तों, उसमें आपको joe biden के ऊपर और भी बहुत सारी चीज़ें जानने को मिलेगी। ये छियालीसवें राष्ट्रपति तो हैं और साथ ही ये सबसे ज़्यादा ओल्डेस्ट प्रेसिडेंट जो हैं वो यूएसए के बने हैं। राष्ट्रपति बनने के कुछ घंटे बाद से ही biden जो है काफ़ी एक्शन में आ गए और उन्होंने कई executive orders जो हैं उनको साइन किया। सबसे पहले तो उन्होंने अमेरिका में मास्क पहनना जो है वो मैंडेटरी किया और इसी ऑर्डर पे उनका पहला साइन रहा। इस बार का जो यूएसए का प्रेसिडेंशियल इलेक्शन रहा ये काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग रहा। बहुत हिस्टोरिकल इवेंट्स यहाँ पर हुए और कई जगह इन्होंने इसने बहुत सारी जो है सुर्खियाँ भी बटोरी, क्योंकि ये जो इलेक्शन का पूरा प्रोसेस है ये लगभग यहाँ पे एक साल का या प्रेसिडेंशियल इलेक्शन का प्रोसेस चलता है। और एक साइड joe biden थे और दूसरी तरफ जो है वो डोनाल्ड ट्रंप थे और दोनों के बीच में काफ़ी क्लोज फाइट देखने को मिली। और कहीं ना कहीं जो अमेरिकन्स थे वो joe biden की तरफ ज़्यादा अट्रैक्ट हुए, क्योंकि जो डोनाल्ड ट्रंप है उनकी जो पॉलिसी थी और कोविड को लेके जो नेग्लिजेंसी थी उसने कहीं ना कहीं अमेरिकन्स को काफ़ी ज़्यादा निराश किया और जिस वजह से जो joe biden है वो प्रेसिडेंट के रूप में इलेक्ट हुए। लेकिन उनके इलेक्ट होने के बाद जो है कई कंट्रोवर्सी वहाँ पे क्रिएट हो गई। जो रिपब्लिकन पार्टीज़ के लीडर्स थे उन्होंने, साथ ही डोनाल्ड ट्रंप जो हैं उन्होंने ऐसा आरोप लगाया कि इलेक्शन जो है ये इसमें ट्रांसपेरेंसी नहीं है, यहाँ पे धोखाधड़ी हुई है। लेकिन फिर भी ओवरऑल हम यहाँ पे आकर ये देख रहे हैं कि सारे जांच पड़ताल के बाद भी जो है joe biden जो है वो छियालीसवें राष्ट्रपति के तौर पर यहाँ पर चुने गए हैं। First time president Oval Office में पहुंचकर biden ने मीडिया से कहा कि उन्हें बहुत सारा काम करना है जिसके लिए उनके पास बिल्कुल भी समय नहीं है और वो बिना समय बर्बाद किए अभी से काम शुरू करने जा रहे हैं। और उन्होंने ये भी कहा कि वो पहले ही बता चुके हैं कि आगे आने वाले सात दिनों में यानी कि एक वीक के अंदर वो कई executive order जो है वो साइन करेंगे। प्रेसिडेंट बनते ही joe biden ने सत्रह executive orders पे साइन किए, जिसमें से छह बड़े फैसले में सबसे पहला जो biden का फैसला है वो कोरोना वायरस को लेकर रहा। उन्होंने कोरोना वायरस को लेकर सबसे पहले साइन किया और इसके तहत उन्होंने मास्क को फेडरल प्रॉपर्टी घोषित किया, यानी कि हर व्यक्ति को पेंडेमिक के टाइम मास्क लगाना ज़रूरी होगा। और अगर आप कहीं पर भी रहते हैं, चाहे किसी गवर्नमेंट बिल्डिंग में काम कर रहे हो, चाहे हेल्थ वर्कर हो या नॉर्मल आप पब्लिक हो, तब भी, भी आपको सोशल डिस्टेंसिंग जो है वो मेंटेन करना होगा। और ऐसी जो सख्ती है वो ट्रंप ने मास्क को लेकर नहीं दिखाई थी।
साथ ही biden ने सात मुस्लिम देशों Iraq, Iran, Libya, Somalia, Sudan, Syria और यमन पर लगा ट्रैवल बैन जो है उसे हटा दिया है। ट्रंप ने 2017 में ये बैन अपने ऑफिस के पहले ही हफ्ते में लगा दिया था और ये जो मैटर है ये सुप्रीम कोर्ट भी गया था, जिसे 2018 में कोर्ट ने बरकरार रखा था। साथ ही अब अमेरिका फिर से WHO का यानी वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन का सदस्य होगा। biden ने पिछले साल जुलाई में ये कहा था कि अगर अमेरिका ग्लोबल हेल्थ को मजबूत करेगा तो वो खुद भी सेफ रहेगा और ट्रंप ने पिछले साल अमेरिका को WHO से हटाने का फैसला किया था। अमेरिका अब पेरिस समझौते में भी दोबारा शामिल होगा। ट्रंप ने 2019 में ये जो समझौता है उससे बाहर जाने का ऐलान कर दिया था। साथ ही उन्होंने कहा था कि भारत, चाइना और रूस जो है बहुत ज़्यादा पॉल्यूशन क्रिएट कर रहे हैं, जबकि अमेरिका उनसे इस मामले में बेहतर काम कर रहा है। और उन्होंने ये भी कहा था कि इस समझौते से बाहर होने के बाद अमेरिका सत्तर सालों में पहली बार जो तेल है और जो नेचुरल गैस है उसका नंबर वन प्रोड्यूसर बन जाएगा। साथ ही biden ने मैक्सिको बॉर्डर की फंडिंग पर भी रोक लगा दी है। ट्रंप ने मैक्सिको से आने वाले जो प्रवासी थे उनको देखते हुए दीवार बनाए जाने को एक नेशनल इमरजेंसी बताया था। साथ ही अमेरिका ने कनाडा के साथ जो कॉन्ट्रोवर्शियल की स्टोन एक्सेल पाइपलाइन समझौता था उस पर फिलहाल रोक लगा दी है। तो इस समझौता पर रोक लगने से कनाडा के जो प्रधानमंत्री है जस्टिन ट्रूडो, तो सीधी सी बात है उन्हें निराशा होगी क्योंकि उनके साथ ही ये पाइपलाइन बनाना था मिलकर। ट्रंप ने 2019 में कनाडा के साथ ये जो 1900 किलोमीटर की लंबी तेल की पाइपलाइन है उस पर समझौता किया था। ओबामा के शासनकाल में ओबामा ने इस पर बैन लगाया था। इसीलिए बैन लगाया था क्योंकि कुछ जो पर्यावरण के जो समूह थे उनका ऐसा आरोप था कि अगर ये पाइपलाइन बनती है तो इसके चलते जो क्रूड ऑयल है उससे जो गैसेस निकलेगी वो ग्रीन हाउस गैस इफेक्ट को बढ़ा देगी। लगभग सत्रह परसेंट ज़्यादा ग्रीन हाउस इफेक्ट जो है वो यहाँ पे देखने को मिलेगा। तो इसी चीज़ को ध्यान में रखते हुए, यानी कि एनवायरमेंटल इश्यूज़ को ध्यान में रखते हुए इस पाइपलाइन पर बराक ओबामा ने और अभी तत्कालीन जो है joe biden, इन्होंने इसको फिलहाल रोक लगा दी है। तो इस तरीके से प्रेसिडेंट बनने के तुरंत बाद biden ने कई अहम फैसले जो हैं वो लिए। इसमें से बहुत से फैसले ऐसे थे जो कि ट्रंप के लिए हुए थे और biden को ऐसा लगा कि ये कहीं ना कहीं अमेरिका के प्रोग्रेस में हर्डल क्रिएट करेंगे, तो उन्होंने उस फैसलों को चेंज किया। joe biden का जो इनॉग्रल सेरेमनी था वो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, कई मायनों से ये थोड़ा डिफरेंट भी रहा। इसीलिए डिफरेंट रहा क्योंकि आम तौर पर जो प्रेसिडेंट का इनॉग्रल सेरेमनी है उसमें दो लाख के आसपास गेस्ट होते हैं, लेकिन इस बार पेंडेमिक को ध्यान में रखते हुए गेस्ट की संख्या भी कम थी, सोशल डिस्टेंसिंग का और मास्क का पूरा ध्यान यहाँ पे रखा गया था। और biden ने 128 साल पुरानी बाइबल जो है उसे हाथ में लेकर शपथ ली। साथ ही जो कैपिटल हिल में जो हिंसा हुई थी उसको लेकर भी इन्होंने अपने भाषण में उस चीज़ का भी जिक्र किया और उन्होंने जो लेक्चर दिया वो लगभग 22 मिनट का था, जिसमें इन्होंने दो हज़ार तीन सौ इक्यासी शब्दों का भरा हुआ ये भाषण था। biden की इनॉग्रल सेरेमनी में पूर्व राष्ट्रपति जो हैं उन्होंने भी हिस्सा लिया, जैसे जॉर्ज डब्ल्यू बुश जो हैं वो भी देखने को मिले। साथ ही जो पूर्व प्रेसिडेंट बिल क्लिंटन थे उनकी भी मौजूदगी यहाँ पर रही। पूरी दुनिया ने joe biden और फर्स्ट लेडी jill biden का पूरे खुले दिल से स्वागत किया। साथ ही यहाँ की जो पहली women vice president Kamala Harris जो है, कहीं ना कहीं वो भारत से उनका जुड़ाव है, भारतीय मूल की हैं वो, तो उनका भी भरपूर स्वागत यहाँ पे हुआ। biden ने अपने इनॉग्रल स्पीच में पूर्व राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप है दोस्तों, उनके ऊपर भी निशाना साधा और उन्होंने कहा कि जो राष्ट्रपति यहाँ आए हैं और जो राष्ट्रपति यहाँ नहीं आए हैं उनका भी शुक्रिया। साथ ही उन्होंने सात जनवरी को जो यूएस के कैपिटल में यानी प्रेसिडेंशियल कैंपस जो था वहाँ पर जो हिंसा और प्रदर्शन किया गया था रिपब्लिकन पार्टी के द्वारा, उनके समर्थकों के द्वारा, तो वहाँ पर उन्होंने इस घटना का जिक्र करते हुए कहा कि आज हम जहाँ पे खड़े हैं, कुछ दिन पहले वहाँ पर भीड़ थी, उन लोगों ने सोचा था कि हिंसा से जनता की इच्छा को बदल देंगे, लोकतंत्र को रोक देंगे और हमें इस पवित्र जगह से हटा देंगे, लेकिन ऐसा बिल्कुल भी नहीं हुआ और ऐसा कभी नहीं होगा, ना आज होगा ना कल होगा और कभी भी नहीं होगा। इस चीज़ को उन्होंने काफ़ी ज़्यादा एम्फोसाइज करते हुए कहा और उन्होंने कहा, ये पहले भी कहा था और इस बार भी कहा कि ये जो घटना हुई थी यूएस के कैपिटल हिल में, ये काफ़ी ज़्यादा शर्मनाक घटना थी। इसके ऊपर लेक्चर दोस्तों अवेलेबल है, आप ज़रूर डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसका लिंक लेकर देखिएगा। So here is the end of this lecture. Thank you so much for supporting us.